हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, ये हमारा बेड वुडन का है और ये काफ़ी पुराना हो गया है, इसमें स्क्रैचेस भी पड़ चुके हैं और मैं चाह रही हूँ कि इसके लिए एक कवर तैयार करूँ ताकि जब हम टीवी वगैरह देखें तो ये सॉफ्ट रहे और सर पे ना लगे। साथ में जब बच्चे भी इसमें खेलते हैं ना तो उनके सर पे लग जाती है। तो देखिए मैं इसके लिए क्या कर सकती हूँ, आप मेरे साथ बने रहिए। इसे सॉफ्ट बनाने के लिए मैं ये फोम की एक सीट खरीद लाई और ये मैंने मेज़रमेंट ले ली सिराने की, जो बेड का सिराना है उसकी जो ऊंचाई है उसकी मैंने मेज़रमेंट ले ली, वो 20 इंच निकली और ये फोम की थिकनेस तीन इंच के लगभग है और ये फोम ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, मतलब जैसा लगता है बेड हेड पे वैसा ही ये फोम है। उनको मैंने बोला था कि इस तरह का मुझे चाहिए तो उन्होंने वो दे दिया। और सोफ़े वगैरह में लगता है, जहाँ पे सोफ़े वगैरह बनते हैं ना वहाँ पे आपको इजीली मिल जाएगा। तो इस तरह से मैं 20-20 इंच पे इस पे मार्क लगा ले रही हूँ, देखिए इस तरह से। और जो इसकी लंबाई है, बेड की जो लंबाई होती है, सिरहाने की जो लंबाई है, वो एक्यूरेट इतना ही मिल मेरे को मिल गया था शीट। तो फिर उसके बाद मार्क करने के बाद मैं इसको हेक्सा ब्लेड की मदद से काट रही हूँ। पहले मैंने थोड़ा सा जल्दबाजी में थोड़ा सा गड़बड़ कर दी थी, थोड़ा ऊपर की जो इसकी लेयर है वो स्क्रैच हो गई थी। इसको आराम आराम से आप काटिए तो ये आराम से कट जाता है। ऊपर की लेयर को बहुत आराम से काटना है, फिर अंदर की लेयर आराम से कटती जाती है। और एक काम आप और कर सकते हैं कि आप अपने सिराने की जो लेंथ है उसके अकॉर्डिंग उसको नाप के ले जाइए और उनसे कटवा के ले जाइए, क्योंकि जहाँ पे ये सोफ़ा वगैरह बनते हैं उनके पास टूल्स होते हैं इसको कट करने के, तो वो आपको काट के भी दे देंगे इसे। देखिए कट हो चुका है अब ये। और ये देखिए, हो सकता है कि जब हम कटवा के लाएं तो थोड़ी सी प्राइस और कम हो जाए इसकी, क्योंकि बाकी का टुकड़ा उनके काम आ जाएगा। तो ये मैंने सफाई से काट लिया। अब जो इसका कवर मैं बनाऊंगी वो मैं ये कम, कंफर्टर है मेरा, उसे मैं ले रही हूँ। ये देखिए, कंफर्टर मैं इसलिए ले रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा थिक है और ये थोड़ा मुझे उतना पसंद भी नहीं है अब, और तो इसलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। बेड शीट्स जो होगी वो इतना एक्यूरेटली इसके ऊपर बैठ नहीं पाएगी, थोड़ा सा खिसकेगी, इसलिए मैं चाह रही थी कुछ मोटा कपड़ा लेना या फिर मोटी बेडशीट आप ले सकते हैं। आ, लेकिन मेरे पास एक कंफर्टर था जो कि हम यूज़ नहीं कर रहे थे, तो मैं इसलिए इसको ले रही हूँ। तो इसको इस तरह से प्रॉपर बैठा लेना है अच्छे से, ताकि फोम के ऊपर ये अच्छे से बैठ जाए, कोई भी इसमें सिलवट ना रहे। फिर उसके बाद मैं इसमें मार्क कर ले रही हूँ। अभी आपको कोई भी कट इसमें नहीं लगाना है, बस इसे इस तरह से सिल लेना है।
और सुई धागे की मदद से ही मैं इसको सिलूँगी क्योंकि मशीन में सिलने के बाद इतनी लंबी फोम की सीट इसके अंदर नहीं जा पाएगी, तो इसे मैंने, मुझे हाथों से ही सिलना है। देखिए इस तरह से बिल्कुल फ्रिमली इसको सिलना है, बिल्कुल भी इसके बीच में जो ये शीट है और जो ये कंफर्टर है या जो भी आप कपड़ा लेंगे उसके बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं होना चाहिए। बहुत अच्छे से आप इसको बैठा करके सिल लीजिए। ये आसानी से सिला जा रहा है देखिए। और ये देखिए सिल के तैयार हो गया और ये नीचे का कपड़ा बच गया है। इस तरह से सिला है मैंने कि दोनों साइड जो है वो फोम कवर हो गया है। और मैं ये आपको दिखा रही थी कि बीच में हम बटन लगा के जैसा बाजार से बन के आता है वैसे भी हम बना सकते हैं, पर मैं कुछ और प्लानिंग कर रही हूँ तो मैं ऐसा नहीं बनाऊंगी। अब मैंने जो बचा वाला कपड़ा था वो बेड के पीछे साइड को डाल दिया है, जो बेड का सिराना है उसके पीछे साइड को, क्योंकि अगर हम इसको सिक्योर नहीं करेंगे तो ये बार-बार हिलता रहेगा। तो मैं क्या करने वाली हूँ कि पीछे साइड का कपड़ा और आगे जो ये कॉर्नर के कॉर्नर का कपड़ा है उन दोनों को आपस में सिल दूंगी। यहाँ पे देखिए एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसको मैं कट कर लूंगी यहाँ से, इसको यहाँ से इतना कट कर लूंगी और उसके बाद दोनों तरफ पीछे का कपड़ा पकड़ के और आगे का पकड़ के उसमें सिलाई मार लूंगी। तो देखिए मैंने कट कर लिया है और यहाँ पे देखिए पीछे का कपड़ा पकड़ के और आगे जो है उसको पकड़ के मैंने सिलाई मार ली। तो ये पूरी तरह से सिक्योर हो चुका है अब। अब ये बिल्कुल भी खिसकेगा नहीं इधर उधर। अगर हम चाहें तो इसको ऐसे ही रख सकते हैं और जहाँ पे मैं आपको दिखा रही थी कि हम इसके बीच में बटन लगा सकते हैं, वहाँ पे हम इसको बटन लगा के हैं। बट मैं आ, सोच रही हूँ कि हम इस पे सर वगैरह रखेंगे या बच्चे खेलेंगे कूदेंगे तो ये गंदा हो जाएगा, तो वॉशेबल नहीं रहेगा। तो मैं इसके लिए इसके ऊपर से एक ऐसा कवर बनाना चाह रही हूँ कि मैं उसे निकाल के वॉश भी कर सकूँ। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये। इसको हम ऐसे भी रखेंगे तो भी अच्छा लगेगा, बट दिक्कत वही होगी कि हम इसे वॉश नहीं कर पाएंगे। तो मैंने इसके लिए देखिए ये एक मोटी सी बेडशीट का कपड़ा है, ये मैंने ले लिया और इसमें दो बटन मैंने इस तरह से दो बटन इस साइड और दो बटन उस साइड लगा लिए हैं। ये पहले आप मेजर कर लीजिए कि कहाँ पे आपको बटन लगाने हैं। पीछे साइड बेड के हेड के पीछे साइड पे बटन लगाने पड़ेंगे हमें। देखिए मैं बताती हूँ कैसे। ये देखिए पीछे चले गया और पीछे साइड मैंने बटन लगा लिए हैं इसके और आगे वाले कपड़े पे काज बना लिया और पीछे ले जा करके उसको बटन में उसको ये देखिए बटन लगा लिए उसमें कांच पे। ये कपड़ा जो है वो जो हमारा सिराना है उससे थोड़ा सा लंबा कपड़ा है और उसके बाद ये सिक्योर कर लिया बटन से। और जब भी हमें इसे वॉश करना है बस बटन खोले और इसे वॉश कर सकते हैं हम।
तो ये देखिए बन के तैयार हो गया है और ये कवर भी हो गया अच्छे से। तो अब कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी कि बच्चे खेलते कूदते हैं, छोटे बच्चे जब तो उनके सर पे लग जाती है, उनको आदत नहीं रहती है। तो अब इससे बहुत सिक्योर हो गया है ये, सर पे भी नहीं लगेगी और सॉफ्ट भी हो गया और जो स्क्रैचेज वगैरह थे वो भी सारे छुप चुके हैं। तो ये मैंने बहुत कम बजट में एक अच्छा सा बेड हेड बना के तैयार कर लिया, वरना हमें इसे चेंज करना पड़ता। और तो ये दोस्तों आपको ये कैसा लगा ज़रूर मुझे बताइए और अब मैं इसको, इसका फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ।